हेलो एवरीवन, मैं हूं आकाश और आज मैं आपके लिए एक नया वीडियो लेकर आ गया हूं। तो जैसा कि आपने थंबनेल को पढ़ लिया है कि मैं क्या करने वाला हूं। मान लो आप YouTube पर से कुछ वीडियो डाउनलोड करते हो और इन केस आप उस फोल्डर को डिलीट कर देते हो जहां पर आपके YouTube का सारा डाटा वीडियो स्टोर होता है, तो आपकी YouTube पर से सारी वीडियो डिलीट हो जाएंगी। तो सिंपली अब आपको क्या करना है कि जब भी आप कोई वीडियो दोबारा से डाउनलोड करो तो उसके डाटा को कॉपी कर लीजिए किसी दूसरे स्टोरेज या लोकेशन में या फिर अनदर मेमोरी कार्ड में। अब आपको मैं दिखा देता हूँ कि क्या करना है। सबसे पहले मैं आप YouTube अपना खोल लेता हूँ। यहाँ पर मैंने कुछ वीडियो डाउनलोड किया हुआ है ये। अब आपको क्या करना है, इसकी सेटिंग में जाएंगे और ये चेक करेंगे कि ये वीडियो किस लोकेशन में सेव हो रही है। तो यहाँ पे मैंने एसडी कार्ड को इनेबल किया हुआ है कि मतलब कि मेरा जो YouTube का जो डाटा है वो YouTube के फोल्डर में सेव हो रहा है एसडी कार्ड के अंदर। अब आप क्या करेंगे, अपने फाइल मैनेजर में जाएंगे और जहाँ पर आपने स्टोरेज दिया हुआ है वहाँ पे आ जाएंगे। मैंने एसडी कार्ड में डाला हुआ अपना और यहाँ पे एंड्रॉयड डाटा और ये YouTube की YouTube का एक फोल्डर होगा यहाँ पे, उसको सिलेक्ट कर लेंगे। ये रहा। यहाँ पर फाइल्स पर क्लिक करेंगे, ऑफलाइन, यहाँ स्ट्रीम्स, यहाँ पर इस सभी फोल्डर को कॉपी कर लेंगे आप। कॉपी, कट, मूव जो भी आप करना चाहते हैं इसको कट करके आप किसी दूसरे फोल्डर या किसी दूसरे स्टोरेज में डाल सकते हैं। मैं इसको यहाँ पर डाल देता हूँ आपको बताने के लिए। अब आप वापस जाकर देखेंगे YouTube में तो कुछ इस तरह से दिखेगा आपको जब आप फाइल को डिलीट कर देते हो। और अगर अब आप इस वीडियो पर क्लिक करोगे तो ये दोबारा से डाउनलोड का ऑप्शन आएगा इसमें। तो हमें दोबारा से डाउनलोड नहीं किया, जहाँ पर आपने डाटा को स्टोर किया था वो वापस उसी जगह पर जाना। एंड्रॉयड डाटा, YouTube की फाइल, ये रहा, यहाँ पर ये फाइल है जो मैंने की थी। आप ज़रूर नहीं आप इसी यहीं पर इसी फोल्डर में करो, आप किसी भी दूसरे फोल्डर में डाल सकते हो या ज़्यादा स्टोर करने के लिए, मतलब लंबे टाइम के स्टोर करने के लिए आप किसी एसडी कार्ड या किसी अनदर लोकेशन में डाल सकते हो इसे। तो मैं इस सभी डाटा को कॉपी कर लेता हूँ जो जो मैंने वहाँ से उठाया था। कट, और वापस वहीं पर जाकर डाल दूँगा मैं। फाइल्स, ऑफलाइन, स्ट्रीम्स, यहाँ पर इस तरह से आप करना, बिना कुछ किए आपको एज it is उसी लोकेशन में जाके पेस्ट कर देना है। और वापस अपना यूट्यूब खोलेंगे, डाउनलोड के ऑप्शन में जाएंगे। ये आपका जो वीडियो हमने डाउनलोड किया था वो वापस रिकवर हो चुका है, आप इसको चला सकते हैं। इस तरह से आप पुराने डाटा को सेव करके दोबारा से उसको रिकवरी पा सकते हैं। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम, लेकिन आ, कोई ज़्यादा मेजर प्रॉब्लम नहीं है कि जब भी आप वीडियो डाउनलोड करते हो तो आपको साथ के साथ कॉपी कर, करते रहना होगा। अब ये तो है नहीं कि हम एक साथ सभी सभी वीडियो एकदम डाउनलोड कर लेते हैं, कुछ आज कर लिए, कुछ अगले दिन में करते हैं, या फिर जब भी कोई चीज़ पसंद आती तब करते हैं उसको डाउनलोड हम। तो बस यही था इसमें, कोई यही प्रॉब्लम था इसमें। बाकी सारे स्टेप्स सिंपल हैं, आप करके देख सकते हो। आ, तो यही था इस वीडियो में। बाकी नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं कुछ नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।